Student, यहाँ पर क्वेश्चन 14 और 15 है। The product of two whole number is zero, what do you conclude. आप इससे क्या अनुमान लगाते हैं? जो यहाँ पर क्वेश्चन लिखा हुआ है कि product of two whole number is zero, तो आप ये समझते हैं कि जब किसी भी चीज़ का प्रोडक्ट ज़ीरो आना है, कोई भी नंबर हो उसकी मल्टीप्लाई ज़ीरो से करें तभी तो ज़ीरो आएगा। इसका मतलब है कि एक नंबर हमारा कैसा होना चाहिए, ज़ीरो होना चाहिए। तो जैसे हम ये मान के चलें कि कोई एक बहुत बड़ा नंबर है 46 जैसे ले लें, 46 की मल्टीप्लाई ज़ीरो से करें तो आंसर क्या आएगा, ज़ीरो ही तो आएगा। तो जो इसका कॉन्क्लूज़न है, कॉन्क्लूज़न वो क्या होगा, वो होगा according to question, short form में लिख लीजिए, मल्टीप्लिकेशन, मल्टीप्लिकेशन, ठीक है, property, property of zero, multiplication property of zero, या मल्टीप्लिकेटिव भी लिखते हैं, मल्टीप्लिकेटिव ये भी आप यहाँ पे लिख सकते हो इसके आगे ब्रैकेट में। Property of zero, at least, at least one number should be zero. ये आपका आंसर हो गया फर्स्ट क्वेश्चन के लिए। तो question number 15, fill up the blank, sum of two odd number is an. अब हम मान के चलते हैं कि एक ऑड नंबर 5 ले लिया, एक ऑड नंबर 3 ले लिया, तो हमें क्या मिला, इवन नंबर मिला। तो यहाँ पर आप जो फिलअप करेंगे वह इवन नंबर होगा। Product of two odd number is an. अब मैं मान के चलता हूँ कि यही नंबर है, यहाँ पे ले लेता हूँ फाइव इंटू थ्री, तो फाइव से कितना होगा, 15 होगा। 15 भी ऑड नंबर आ गया, तो यहाँ पर ऑड नंबर होगा। ये कहते हैं कि ए जो है not equal to zero, A zero के इक्वल नहीं है, and A into A is equal to A, तो यहाँ पर ए की वैल्यू क्या होगी ये बताना है। हम ये सभी जानते हैं कि अगर कोई नंबर किसी नंबर में मल्टीप्लाई हो और वही नंबर आए तो ऐसे में क्या होगा, हम ये मान के चलें कि अगर 1 की मल्टीप्लाई 1 से करें तभी तो 1 मिलेगा। तो यहाँ पर ए की वैल्यू क्या होनी चाहिए, 1 होनी चाहिए। तो यहाँ पर आप 1 को फिल करेंगे। क्वेश्चन आपको समझ में आया हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखकर बताएं कि आपको ये क्वेश्चन समझ में अच्छी तरह से आया। Thanks to watch.